अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सैयद किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको Chicken Pizza बनाने बताने वाला हूँ कैसे बनाते हैं। इसमें हम हमें ब्रेड नहीं लेना है। यहाँ पे मैं कोई भी ब्रेड नहीं लेने वाला हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है चिकन बनाने के लिए आठ पीसेस चिकन के ब्रेस्ट। इसे मैंने अच्छी तरह से वॉश किया है और इसको थोड़ा सा हमने बीट भी कर दिया है और इसे हमने एक ट्रे में लगा दिया है। अब इसके लिए हम एक मसाला तैयार करेंगे, वो आप देखिएगा। उसके लिए हमने एक बाउल के अंदर वन फोर्थ टी स्पून सिनेमन का पाउडर लिया है और वन फोर्थ टी स्पून हमने पेपरिका का पाउडर लिया है यहाँ पे। One fourth teaspoon black pepper powder भी लेना है हमें यहाँ पे और one fourth teaspoon all spice powder आपको लेना है यहाँ पे। सॉल्ट हमने वन वन टीस्पून लिया है यहाँ पे। अब इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह से मैं इसे मिक्स कर दूँगा, क्योंकि इसे हम, हमें चिकन को इससे मैरिनेट करना है। अब मैंने हाथ से, हाथों की मदद से इसे मैं मिक्स कर देता हूँ। अब यहाँ पे हमने चिकन लिया है, उसके ऊपर उसके ऊपर हम स्प्रिंकल करेंगे इस मसाले को। अच्छी तरह से इस मसाले को हम डस्ट कर देंगे चिकन के ऊपर, दोनों बाजू, ऊपर नीचे, अच्छी तरह से। देखिए, इसी तरह से हमें करना है। उसके बाद मैं एक मैरिनेशन तैयार करूँगा योगार्ट का। यहाँ पे हमने 340 ग्राम योगार्ट के अंदर दो टेबल स्पून विनीगर डाला है और यहाँ पे चार टेबल स्पून ऑलिव ऑयल लिया है हमने। अभी इसे मैं अच्छी तरह से वायर विस्क की मदद से मिक्स कर दूँगा। अब इसे अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसके अंदर हमें जो मैरिनेट किए थे चिकन उसे डाल देना है और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब इसे हम छः घंटे तक फ्रिज के अंदर इसे रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमने चिकन पिज़्ज़ा के इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं। यहाँ पे हमने दो कप मोज़रेला चीज़ लिया है, थोड़े से स्लाइस ब्लैक ऑलिव लिए है और ग्रीन कैप्सिकम स्लाइस लिए है हमने एट पीसेस और यहाँ पे हर्ब ऑयल लिया है हमने, जिसके अंदर हमने बेसिल और थाइम डाला है। यहाँ यहाँ पे हमने वन कप पिज़्ज़ा सॉस लिया है यहाँ पे। और अब चिकन को हमें फ्राई करना है, तो उससे पहले हम चिकन को एक स्ट्रेनर में रख रख देंगे सारे चिकन को, ताकि वो अच्छी तरह से स्ट्रेन हो जाए।
तो जब चिकन अच्छी तरह से स्ट्रेन हो जाए उसके बाद हम इसे पकाना चालू करेंगे। यहाँ पे हमने पैन लिया है, फ्राई पैन, और उसके अंदर हमने ऑलिव ऑयल डाला है। अब इसके अंदर हम चिकन डाल के एक एक करके डाल के फ्राई करेंगे सब सभी चिकन को। पहले एक साइड डाल के हम इसे तीन से चार मिनट पकाएंगे, फिर उसे पलटी मारेंगे और फिर उसको फिर तीन से चार मिनट पकाएंगे, फिर और एक बार पलटी पलटी मारेंगे उसको, फिर एक एक से एक से दो मिनट पका के उसे निकाल देंगे एक एक ट्रे के अंदर। देखें, देखिए यहाँ पे हमारा चिकन किस तरह से हल्का ब्राउन हो चुका है, गोल्डन दिख रहा है चिकन। इसी तरह से आपको पकाना है ऑलिव ऑयल के अंदर। अब जब चिकन दोनों बाजू से अच्छी तरह से पक जाए तो हम उसे एक फ्राई पे एक बेकिंग पैन में निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने सारे चिकन निकाल लिया। अब उसके ऊपर हम जो टोमेटो का जो पिज़्ज़ा सॉस है टोमेटो का, वो हम उसके ऊपर डालेंगे। एक से दो टेबल स्पून सभी के ऊपर डालना है और अच्छी तरह से स्प्लिट कर देना है उसे। ये देखिए इसी तरह से डालना है। अब इसके ऊपर हम मोज़रेला ची, मोज़रेला चीज़ डालेंगे, दो दो टेबल स्पून सभी के ऊपर इसी तरह से डाल दीजिए आप भी। देखिए सभी के ऊपर डाल दिया। अब एक एक कैप्सिकम सभी चिकन के ऊपर रख देना है हमें और उसके बाद ऑलिव स्लाइस जो है वो हमें डाल देना है, एक एक दो दो पीस सभी के ऊपर। अब उसके ऊपर हम हर्ब ऑयल्स जो मैंने थाइम और बेसिल ऑलिव ऑयल के अंदर डाल के बनाया था वो उसके ऊपर डालेंगे थोड़ा थोड़ा, इसी तरह से डाल देना है। अब उसके उसके उसे हम बैक कर देंगे ओवन के अंदर। यहाँ पे हमने 160 डिग्री सेल्सियस पे 10 मिनट तक पकाना है, 10 से 15 मिनट तक। अब जब मोज़रेला चीज़ देखिए अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है, थोड़ा सा ब्राउननेस आ गया है, ये हमारा पिज़्ज़ा रेडी हो गया है। इसी तरह से आपको भी बनाना है। देखिए कितना सुंदर और लजीज दिख रहा है हमारा पिज़्ज़ा। इसी तरह से आप बनाइएगा इसे। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और हाँ, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।